Welcome back friends. तो practice set three JKPSI aspirant के लिए हम लेकर आए हैं। आज का जो हमारा प्रैक्टिस सेट है ये इन्वायरमेंट, इकोलॉजी एंड बायोडाइवर्सिटी पे रहने वाला है। तो पहले, पहला सेट हमने जियोग्राफी पे लाया था, दूसरा पॉलिटी पे, आज हमारा इन्वायरमेंटल स्टडीज़ पे है। तो इस तरह से ये कंटिन्यू रहेंगे। आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपने पहली वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट में भी विजिट कर सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, plants which grow in shade are called. उन प्लांट्स को क्या कहते हैं जो शेड, शेडी, शेडो एरियाज़ में, छाँव में जो पैदा होते हैं और रहते हैं, तो इनको कहा जाता है <clears throat> इनको कहा जाता है सीजोफाइट, सीजोफाइट, ठीक है। अगर आपको कहें कि जो लाइट में होते हैं, सनलाइट या लाइट में, तो उनको कहते हैं हीलियोफाइट, ठीक है, हीलियोफाइट लाइट, और शेड में सीजोफाइट। ओके, क्वेश्चन हम दूसरे पे आते हैं, North American grasslands are called. Grasslands जो है क्वेश्चन देखा जाता है एग्जाम में, तो नॉर्थ अमेरिका के जो ग्रासलैंड्स हैं उनको क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है प्रियारीज, ठीक है। नॉर्थ अमेरिका के ग्रासलैंड को प्रियारीज कहा जाता है। अगर हम साउथ अमेरिका की बात करें, साउथ अमेरिका की, तो पेम्पस और सवाना जो है ये अफ्रीका एरिया में देखा, देखने को मिलते हैं, अफ्रीका, ठीक है। अफ्रीका में वेल्ड भी होते हैं और सवाना भी। तो नहीं अगर समझ आया थोड़ा सा ये बता देता हूँ, यहाँ पर एक पेज था, सॉरी, तो वो पेज मिसिंग है, तो मैं ऐसे ही आपको बता दूँ। यहाँ पर North America, pampas South America, savanna South Africa. Okay, endemic species are, endemic species क्या होते हैं? एंडेमिक स्पीशीज़ होते हैं जो, जल्दी से बताएं, जो के लोकलाइज्ड होते हैं एक स्पेसिफिक रीजन में, एक ख़ास जगह पे ही ये पाए जाते हैं, इनको एंडेमिक स्पीशीज़ कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, question number four, world forest day is celebrated on. World forest day कब सेलिब्रेट किया जाता है? It is celebrated on twenty first March, twenty first March को सेलिब्रेट किया जाता है world forest day. Okay, question आगे बढ़ने से थोड़ा सा बता देते हैं, इन्वायरमेंट रिलेटेड जो डेज हैं, जैसे कि वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे जो है वो फाइव जून को मनाया जाता है। World ozone day, ozone protection day sixteen, सोलह सितंबर, ओजोन ये इंपॉर्टेंट है, ओजोन वाला सोलह सितंबर। वर्ल्ड वाटर डे जो है बाईस मार्च को। अभी फॉरेस्ट हमने सुना ना इक्कीस मार्च, तो बाईस मार्च को वाटर डे होता है। वर्ल्ड अर्थ डे जो है वो बाईस अप्रैल को मनाया जाता है। तो ये आप याद रख सकते हैं, ये इन्वायरमेंटल रिलेटेड डेज हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, largest source of air pollution in cities are. Cities में जो एयर पोल्यूशन का सबसे बड़ा सोर्स होता है, यानी किससे सबसे ज़्यादा एयर पोल्यूशन सिटीज़ के अंदर होती है, और ये इसका आंसर रहने वाला है <clears throat> ऑटोमोबाइल से ज़्यादा पोल्यूशन होती है air pollution. Minamata disease is due to, Minamata disease जो है ये डिजीज़ होती है किसकी पॉइजनिंग से? It is caused by the poisoning of mercury, it's mercury poisoning से होती है। Question number seven, the legally binding international agreement to reduce the green house gases. तो ग्रीन हाउस गैसेस को रिड्यूस करने के लिए जो प्रोटोकॉल या कन्वेंशन आया तो वो कौन सा प्रोटोकॉल है? It is very good, Montreal protocol. आगे बढ़ते हैं, the food chain in which the micro organism break down the dead producers is called. तो फूड चैन के बारे में क्वेश्चन है, कौन सा फूड चैन है जिसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट होता हो, जो डेड ऑर्गेनिज्म से या माइक्रो ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट हो, जिसमें डेड ऑर्गेनिज्म का जिक्र हो, तो ये सिंपली आप समझ लेना डेट्रिटस फूड चैन की बात चल रही है, ठीक है, डेट्रिटस फूड चैन की। Okay, question number nine, smog is a mixture of, smog में क्या क्या होता है? Smog is made up of smoke and fog, answer is A. Okay, question number ten पे आ जाते हैं। क्वेश्चन टेन हमारा है, a poisonous gas given out of vehicles exhaust is. गाड़ियों से जो पॉइजनस गैस रिलीज होती है, मोस्ट ऑफ जो गैस होती है गाड़ियों से जो पॉइजनस गैस निकलती है वो कौन सी होती है? It is, जल्दी से आंसर करें, it is carbon monoxide. आप सिर्फ मेरी आवाज़ मत सुना करो, जो लिखा होता है वो पढ़ने, उस पर अपनी नज़रें उस पर होनी चाहिए, ठीक, कान इधर और आंखें उधर, ठीक है। Green revolution in India was initiated by, green revolution जिसको father of green revolution of India भी कहा जाता है वो कौन है? It is S M S Swaminathan, M S Swaminathan. और जो कोरियन है ना, ये कोरियन, ये वाइट रेवोल्यूशन के फादर कहलाते हैं। पेडोलॉजी, पेडोलॉजी जो है इज ए स्टडी ऑफ, किसकी स्टडी को पेडोलॉजी कहा जाता है? Pedology is the study of soil. Okay, question thirteen, mulching helps in, mulching के बारे में आपने सुना होगा, मल्चिंग किसमें हेल्प करती है? मल्चिंग इज अ प्रोसेस है जो मॉइस्चर कंजर्वेशन में हेल्प करता है, helps in the moisture conservation. ठीक है, क्वेश्चन मैं जल्दी ले जा रहा हूँ ताकि आपकी स्पीड रहे। इराविकुलम, इवार, इराविकुलम नेशनल पार्क जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इराविकुलम नेशनल पार्क कंजर्व कौन से स्पीशीज़ को कंजर्व करती है नेशनल पार्क? तो यहाँ पर इसका आंसर रहने वाला है Lion tail macaque tiger elephant. तो इसका थोड़ा सा डॉट में है, तो कमेंट करके अब इस क्वेश्चन का आंसर बता दे जल्दी से, इसका आंसर क्या रहने वाला। क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर बताएँ कमेंट करके, और अपने पूरे स्कोर भी कमेंट करें कितने बनते हैं। What is an, इसका आंसर मैं कमेंट कर दूँगा पिन भी, लेकिन पहले आप करें। What is an incineration, incineration incinerator, incinerator क्या होता है? इंसिनरेटर एक फर्नेस होता है, लेकिन कौन सी वेस्ट को बर्न की ट्रीटमेंट के लिए होता है या बर्निंग के लिए? तो इसका आंसर रहेगा solid waste. Is a furnace used for the burning of solid waste, ठीक है, सॉलिड वेस्ट। <clears throat> देखो दूसरे दोनों ऑप्शन तो एक ही हो गए ना, ये आंसर हो ही नहीं सकता, क्योंकि यहाँ ट्रीटिंग लिक्विड वेस्ट, यहाँ सीवेज ट्रीटमेंट, तो वही बात है, लिक्विड वेस्ट को ही तो सीवेज कहते हैं, ठीक है, ये दोनों एक ही बात हो गई। Okay, question 16, high biological oxygen demand, BOD अगर हाई हो तो वो क्या इंडिकेट करता है किसी भी वाटर में कि बीओडी जो है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड हाई है, तो इसका मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि high level of microbial pollution, यानी माइक्रोब्स ज़्यादा होंगे वहाँ पर, high level of microbial pollution, answer D रहेगा इसका। Question 70, pH value of normal rain water, जो नॉर्मल रेन वाटर होता है ना उसका पीएच वैल्यू कितनी होती है, जो एक, अ, हम कह सकते हैं एक जो रेंज, रेंज नहीं यहाँ पर एक एग्जैक्ट बताना है, तो 5.6 ये क्वेश्चन शायद 2018 के के एस की प्री में भी पूछा गया था। तो 5.6 जो है पीएच वैल्यू होती है रेन वाटर की। What is, what of the, sorry, which of the following is not a water borne disease, इनमें से कौन सी बीमारी वाटर बर्न नहीं है? वाटर बर्न होता है जो पानी से ना फैलती हो, तो ये आपको बता दूँ टाइफाइड तो पानी से फैलती है, और बताएँ मीज़ल का बताएँ जल्दी से, कॉलरा तो ठीक है पानी से कहीं ना कहीं फैलती है, है तो एक्सक्रेटरा से फैलती है फीसिस से, लेकिन फीसिस भी अगर पानी में मिल जाएँ तो पानी से ही फैल सकती है। हेपेटाइटिस भी चांसेस हैं, इसका वायरस पानी में जा सकता है, लेकिन मीज़ल जो है ये कंटेक्ट से फैलती है, ये, अ, वाटर बर्न नहीं है। आंसर रहेगा ए। ओके, आगे बढ़ते हैं, 19 क्वेश्चन का आंसर करें जल्दी से। The protocol which decide the completely, uh, phased out of CFC, chlorofluorocarbons को कंप्लीटली ख़त्म करना है तो ये कौन सा प्रोटोकॉल बोल रहा है यहाँ पर? तो it is Montreal protocol, Montreal. एक बार मैं थोड़ा सा कंफ्यूजन दूर कर दूँ आपको, क्वेश्चन एक शायद मेरे से गलत,
सॉरी, ये क्वेश्चन सेवन में थोड़ी सी करेक्शन कर लें आप। यहाँ पर अगर हम ग्रीन हाउस गैसेस की बात करें तो मैं आपको आज क्लियर करा देता हूँ। तो it is Kyoto protocol जब बात हो किसकी, ग्रीन हाउस गैसेस की। लेकिन जब बात हो क्लोरोफ्लोरोकार्बन या ओजोन लेयर की, तो सीएफसी की रिड्यूस करने को या ओजोन लेयर की डिप्लेशन को रोकने की बात हो तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये आपको मैं क्लियर कर देता हूँ। जो छोटी मोटी मिस्टेक हो जाती है ना वीडियो बनाते हुए, तो मैं कमेंट पिन कर देता हूँ, तो कमेंट आप देख लिया करो और अपने स्कोर भी कमेंट कर लिया करो। जैसे एक क्वेश्चन में वहाँ पर कल हुआ था, मैं आपको बता देता हूँ, ये कल का एक क्वेश्चन है, मैं इसको बता देता हूँ। जो शिवमुंद्रा आइलैंड है ये का, कावेरी रिवर बनाता है, तो ये आंसर इसका करेक्ट कर लेना, ठीक है। तो कमेंट में कर देता हूँ, कोई भी ऐसी प्रॉब्लम होती। आज का लास्ट क्वेश्चन है, what type of food chain is it. तो अभी मैं बता भी चुका हूँ, जब डेड एनिमल से जो फूड चेन स्टार्ट होती है, dead animal, blow fly, maggot, maggots, frog और स्नेक, तो इस तरह की फूड चेन को हम कहते हैं डेट्रीटस, डेट्राइटल, डेट्रीवोरस, कोई भी नाम आप ले लो, इसके तीन चार नाम है, डेट्रीटस, डेट्रीवोरस, डेट्राइटल भी आप कह सकते हो फूड चेन। ओके, तो ये राइट आंसर रहेगा। तो these are the twenty questions of environment. अगर और भी आपको एनवायरनमेंट के मॉक टेस्ट अटैम्प्ट करने हैं तो हमारी ऐप पे आप विजिट करें, और जितने भी एस्पिरेंट अगर चाहते हैं अच्छी सी तैयारी करने के लिए jkpsi के लिए, तो वो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। तो ये आपके सामने ये नीचे नंबर लिखा हुआ है, ये seven zero five one zero one double four double eight पे आप व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। और ये जो क्विक रिवीजन नोट्स आपके लिए बनाए गए हैं, ये मोस्टली सभी ने ले लिए हैं, और जिन्होंने लिए हैं मुझसे, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है अच्छे से पढ़ें, एक दो बार उसको अच्छे से पढ़ें ताकि चीज़ें याद रहें। और जिन्होंने अभी तक नहीं लिए तो इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करके नोट्स ले सकते हैं। और Comment Box में आप विजिट करेंगे, वहाँ आपको ऐप का लिंक मिलेगा, वहाँ पर आप जाकर मॉक टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा अटैम्प्ट कर सकते हैं ताकि अच्छे से आपकी प्रैक्टिस हो और एग्ज़ाम अच्छे से अटैम्प्ट कर सकें। All the best, thank you.